गाईज जिस आत्म निर्बर भारत की बात हम आज करते हैं उसकी दीव तश को पहले ही रखी जा चुकी थी यहाँ गाईज आप ठीक सुन रहे हैं दरसल केरेला की अन्ना मनी जी जिने वैदर विमेन ओफ इंडिया भी कहा जाता है वो एक रिसर्च स्कॉलर थी और सीवी रमन के अंडर काम करती थी जिने साल 1953 में भारतीय मोसम विभाग का हेड बनाया गया था तब उन्होंने देखा कि भारत अपनी रिसर्च के लिए बिटेन से इंपोर्टेड इंस्टूमेंट्स ही यूज करता है तब उन्होंने भारत को आत्म निर्बर बनाने की ठानी और सो से भी जादा वेदर एक्यूप्मेंट्स बनाए जिस समय दुनिया को ओजोन के फंक्शनिंग और इंपेक्ट के बारे में पता तक नहीं था तबी अन्हामनी जी ने ओजोन मेजरिंग डिवाइस भी बना डाले थे वैसे गाईज गूगल ने अन्हामनी जी का डूडल भी बनाया था क्या आपने इसे देखा है और अगर नहीं तो कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और अन्हामनी जी को एक सुल्यूट जरूर कीजेगा ऐसे एमेजिन वीडियो के लिए एटू मोटिवेशन लिल को सब्सक्राइब कर लिजे विलता एकली वीडियो